स्वतंत्रत संगराम सैनानी नवाब मज्जू के मजार पर स्वतंत्रत दिवस के अवसर पर मुरादाबाद एडियम सिटी व एडियम प्रशासन ने चादर पोशी की आठ जुन 1857 को समराट बहादुर शाह जफर ने नवाब मज्जू खान को मुरादाबाद का हाकिम घुशित किया बड़ी बहादुरी से आपने अंग्रेजी पल्टनों का मुकाबला किया सारी पल्टने नैनिताल भाग गई जेल तोड़ दी गई कैदी आजाद कर दिये गए सरकारी खजाने पर कबजा हो गया काफी समय तक आपके हुकूमत रही अंग्रेजों के द्वारा कबजा होने पर मुरादाबाद के गल्चही जिगर पार्क के सामने वतन परुस्तों को फांसी दी गई गोलियों से भुना गया सरकलम कर कब्रिस्तान में इमली के पेर पर लटका दिये गए 25 अपरेल 1858 को आपको गोली मार कर शहीद कर दिया गया चूने में डालकर हाथी के पैर से बांध कर शहर की सडकों पर खिचवाया गया करना है उनके प्रफिस दास रुमन समर्पीद करना है और अपनी सोतनता को याद करके हमें जिन वीरों ने देश को आजाद कराने के लिए अपना व्याद बलिदान दिया ठ्याक किया उनसे प्रेड़ा लेनी है और आगे रास्त के लिए इसी तरह का काम कटां सबस्ता का पालन करते हुए सभी लोग सवस्त रहें शुरक्षित रहें यह मेरी अपील और जिन लोगों को जहां भी कहीं लगसंड दिखे या उनको संदे हो तकाल उनको जिलाज पताल जाकर तो सबस्ता अपना चेक कराना चाहिए और अपना मेडिकल परिक्षन के उपरां से भी पाया जाता है कि पॉजिटीव हैं तो उसी इताब से जो स्वास विभाग उनको ए नबाब मजू खां साहब उनको 1869 में अंग्रेजों ने खासी दी थी और उनकी यहां मजार बनी हुई है और सोतनतरा दिवर्स के उपलक्ष में हम लोग नबाब मजू खां की मजार पर प्रसासन की तरफ से ताज यह चादर पोशी की जाती है आज हम लोगों ने चादर प अब बता दें कि आज से हमारा नसा मुक्त भारत अभ्यान भारत सरकार के आवान पर नसा मुक्त भारत अभ्यान का प्रारम किया गया है और आज से नसा मुक्त भारत अभ्यान की शुरुआत की गई है तो हमें सब को नसे से दूर रहना है नसे को बंद करना है और किसी भी को जो नसा कर रहा हो या नसे के लिख हो नसे कादी हो उसको नसा चोड़ाने के लिए जो भी हम प्रयास कर सकते हैं उप्रयास करने हैं